हेलो फ्रेंड्स दिस जोती वर्मा तोड़े आइम गूंग तो स्टार्ट वे टीचिंग ऑफ सोशल साइंस जैसा कि हम यह सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं अपना टीचिंग ऑफ सोशल साइंस का जो हमारी पेडागोजी है और इसके अंदर हम क्या पढ़ रहे हैं हमारी थर्ड सेकंड यूनिट पढ़ रहे हैं थर्ड यूनिट हम अपनी स्टार्ट करने वाले हैं तो सेकंड यूनिट का हम यह लास्ट पॉइंट पढ़ रहे हैं जिसके अंदर हम देखेंगे पाठ्थे सहगामिक रियाओं का आयोजन एवम संगठन मतलब और्गनाइजेशन प्लैनि प्लैस ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वह सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इससे मुझे बहुत जादा मोटिवेशन मिलता है और आपको टाइम तो टाइम इससे रिलेटेड वीडियो मिलती रहेंगी प्लीज प्रेस्ट बैल आइकन और तो इसके अंद को करिकुलर एक्टिविटीज यानि कि पाठे सहिगामी क्रियाओं का आयोजन एवं संगठन तो इसको किस तरीके से संगठित किया जाता है किस तरीके से और्गनाइज किया से activities होती हैं जिनको स्कूल में organize किया जाता है जैसे खेल कूद यानि कि sports वगएरा हो गए व्यायम exercise संगीत यानि कि music related कोई भी चीज नेते मतलब dance संबंदी नाटक यानि कि आपके basically जो play वगएरा होते हैं भाषन speech वगएरा कभी सम्मेलन आदी तो यह सारी चीजे स्कूल के अंदर organize कराई जाती है इन्हें अब पाठे सहगामी क्रियाएं कहा जाता है मतलब इन्हें क्या कहा जाता है पाठे सहगामी क्रियाएं यानि की सांस्कृति क्रियाएं कहा जाता है मतलब को करिकुलर एक्टिविटीज भी बहुत तरीके की होती है देरा सो मैंने टाइप्स इन को करिकुलर एक्टिविटीज जो हम आगे पढ़ेंगे और इसका एक हमारा अलग से भी सब्जेक्ट के अंदर हमने पढ़ा हुआ है यह कि क करिकुलर एक्टिविटीज बेसिकली कितने टाइप्स की होती है तो इसमें देखेंगे पार्थे क्रम यानिकि जो हमारा करिकुलम है उसके साथ साथ अन्य करियाएं जिसमें जिसके द्वारा बालक का सरवांगीर विकास संभवों मतलब उसका ओल राउंड पार्थे सायगामी क्रियाएं कहलाती है तो यह क्या कहलाती है को करिकुलर एक्टिविटीज आगे हम देखेंगे पार्थे सायगामी क्रियाओं का महत्व यानिकी इंपॉर्टेंस आफ को करिकुलर एक्टिविटीज तो इसका क्या महत्व है इसके महत्व को देखेंगे हम और उनके जीवन में इसके लिए बैसिकली इनको करीकुलर अक्टिविटी से एक तरीके से टेस के वह. सगेंड है लोकतांत्रिक भावना का विकास मतलब उनके अंदर लोकतांत्रिक भावना का विकास करना अपने देश के प्रती और जादा अवियर करना उन्हें यह बेसिकली लोकतांत्रिक जो भावना है वो क्या है थर्ड है हमारा इसके अंदर मानसिक शक्तियों का विकास करन मतलब उने काशट dovevloveiter की होएं जो इनकी मानसिक शक्तियां उसका और जादा विकास करना क्षरा आफ ए यह रास्ट्रियता का विकास करता उसके प्रति उनके उंसी 말 जाड़ और इस प्रकार कीभावना को जाग्रुख किया जाएं उन्हें फिफ्थ है समाज्योप यूप्योगी साथ to band के रूप के विकास करना है उसके अंदर क्या ूप sa ne से रूप यूप्योगी आनकर क करना उनके सेवन्थ है व्यक्तित विकास करना मतलब उनकी personality को development करना personality development उनकी होनी चाहिए तो चुस ये seven points हैं जिसके अंदर हमारे जो यह हमारे co-curricular activities के अंदर आते हैं और इसी लिए co-curricular activities कराई जाती हैं आगे हम देखेंगे इसके अंदर पाठ्थे सहगामी क्रियाओं के प्रकार अब इसमें हम देखेंगे टाइपस आफ को करिकुलर एक्टिविटीज तो कितने प्रकार की एक्टिविटीज होती हैं को करिकुलर एक्टिविटीज में फर्स्ट है हमारी शारिरिक विकास संबंदी क्रियाओं यानि कि शरीर से रि कारी रिविका विकासंबंधी क्रिया होती हैं सेंस्कृतिक क्रिया यानि की संघितनी से रिलेटेट कोई भी अक्टिविटी अगर स्कूल में करा है जा रही है है जैसे संघीत और जैंतिया उत्सव पर्व लोक जी अमतलब जो आपके फोक सॉंग रोते हैं ऐसारी चीज़ें होती है यह सांस्क्रिटिक क्रियाम में आती है यानि कि आपकी तर्थ अमारा इसके अंदर मानसिक क्रिया मतलब मेंटल लेवल तहसे वह जो विए आपकी अंदर दूइम होती है वह इनकरीज होती फूर्थ है हमारा इसके अंदर समाजिक क्रियाएं मतलब social level पे कौन-कौन सी क्रियाएं होती है समाज सेवा, शिवर, समाज सेवा, कलब, मतलब यह social activities होती है एक तरीके से social worker के रूप में आप इसमें काम करते हैं समाज सेवा करना, इसके शिवर लगाना, ऐसे clubs लगाना, सहकारी संस्थाइं होती है इसके अंदर जैसे की NGO होते हैं, पर्व पर किसी भी पर्व पर समाज सेवा आदी तो इसमें basically क्या है समाजिक क्रियाएं हैं, फिफ्ट है साहितिक क्रियाएं कहानी लेखन प्रतियोगिता होती है, नाटक लेखन होती है, तो यह सारी basically क्या होती है, आपके साहित्य से related, जिसको साहित्य का घ्यान होता है, वो इसमें participate करता है, और जिसको नहीं भी होता, वो भी participate करके इसमें knowledge गें कर सकता है नेक्स्ट हम देखेंगे, पाठे सहगा मिक्रियाओं के संचालन में कठिनाईया, मतलब difficulties क्या-क्या आती है, ऐसी organizing करने में, difficulties in organization of co-curricular activities, तो इन activities में क्या-क्या कठिनाईया आती है, वो हम देखेंगे, कुछ four points में, तो first है हमारा इसके अंदर, पाठे सहगा मिक्रियाओं क संचालन में साधनों का अभाव एवं वित्त का अभाव बना रहता है, मतलब ऐसा होता है कि जब भी आप कोई बड़ा program organize करते हैं, तो उसमें आपके लिए साधन जो भी आप उसमें use कर रहे हैं, या फिर आपके लिए वित्त मतलब आपके लिए finance का क्या होता है, उसकी problem आ मतलब जो संचालन में क्या करते हैं, वो अधिक रूची नहीं रखते हैं, वहां के अधिकारिगन, रूची ना होने के कारण क्या होता है? इनका वेवहार वद रिष्टिकोड असहयोगी हो जाता है, मतलब वो उसके अंदर कोई सहयोग नहीं कर पाते हैं, थरड है तो फूर्थ है हमारा इसके अंदर इन क्रियाओं के संचालन में, मतलब यह जो co-curricular activities होती हैं, इनके संचालन में अन्य संस्थाओं का अंधानुकरंट करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, तो basically यह कुछ points थे, जो कठिनाईयां इसके संचालन में आती हैं, इसको organize करने में आत होगे, तो friends thank you so much for watching this video, subscribe my channel, watch this video and share with your friends also, thank you so much